हेलो दोस्तों, सो आज मैं लेकर आया हूँ आपके लिए Activa 3G 2016 model, जो कि पचास हज़ार के करीब ये Scooter चल चुका है। आप देख सकते हैं इसकी रीडिंग। रीडिंग में तो ये पच्चीस हज़ार समथिंग चला है, लेकिन आप जैसा कि जानते हैं ये वाले सक्सेस नहीं होते हैं एनालॉग मीटर्स, तो ये पचास हज़ार के करीब चल चुका है और बहुत ही रफ़ Condition में चला हुआ है। तो मैं आज इसके बारे में आपको बताऊंगा कि ये आपको क्यों लेनी चाहिए और क्यों नहीं लेनी चाहिए अगर आप इसको सेकंड हैंड लेना चाहते हैं तो, क्योंकि ये है थ्री जी और अब तो आने लगी है सिक्स जी। आप जैसा कि देख सकते हैं ये Activa 3G है 2016 model. सो दोस्तों शुरू-, शुरुआत करते हैं इसके Advantages से। इसका पहला एडवांटेज है इसके लुक्स। 2016 में, अ, ज़्यादा कोई बहुत सारे, अ, स्कूटर्स नहीं आए थे, स्कूटी नहीं आई थी। उसमें से वन ऑफ the best, बहुत ही ज़्यादा हॉट सेलिंग ये Scooter रहा है, जो कि ये एक्टिवा, ये नाम ही से बिकता था होंडा एक्टिवा। तो इसके लुक्स सभी को पसंद आते थे और ये पूरा फाइबर बॉडी नहीं है, ये बहुत ही स्टील बॉडी है। सो इसका एक लुक्स के कारण ये बहुत ही बिकती थी ये बाइक। इसका सेकंड, सेकंड रीज़न इसको लेने का, इसकी रीसेल वैल्यू। इसकी रीसेल वैल्यू आपको दूसरे स्कूटर्स के कंपैरिजन में बहुत अच्छी मिल जाती है। ये नाम से बिकती है ये गाड़ी। अगर आप इसको ले लें और आप इसको सेकंड हैंड में बेचना चाहें तो ये बड़े आराम से इजीली बिक जाती है और इसका अच्छा सा पैसा मिल जाता है। अब इसका थर्ड बात की जाए इसके एडवांटेज की, तो वो है इसकी राइडिंग। अ, बहुत ही स्मूथ, स्मूथ राइडिंग चलती है ये, बहुत ही स्मूथ तरीके से ये चलती है। बाकी आप इसके सेगमेंट की प्लेजर लें या स्कूटी पेप प्लस लें तो उनके कंपैरिजन में ये सबसे ज़्यादा बेस्ट रही है 110 सीसी के हिसाब से, जो कि इसका राइडिंग स्मूथनेस है। अब बात की जाए इसके चौथे एडवांटेज की, वो है इसकी बैटरी और इसका सेल्फ। दोस्तों सोलह साल 2016 में ली थी ये बाइक, अभी इसको छः साल हो चुके हैं। सिर्फ अभी अभी इसका, इसकी बैटरी बदली हुई है। तब से, तब से एक भी बार इसने सेल्फ में या बैटरी से कोई भी प्रॉब्लम नहीं दी है इस बाइक ने, और इसका बहुत ही ज़्यादा यूज़ हुआ है इस Scooter का। तो ये इसके सारे एडवांटेज थे। अब मैं आपको बताऊंगा इसके मेजर Disadvantages जो कि मेरे तरफ से हैं। आप लोग अपना भी एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में। तो दोस्तों अब इसकी बात की जाए Disadvantages की, वो है पहला इसका Mileage. दोस्तों ये सिटी में तो आपको अच्छा Mileage निकाल देती, निकाल कर दे देती है, लेकिन ये हाईवे पे बोलते हैं लोग कि हाईवे पे ज़्यादा निकालती है, लेकिन इसका उल्टा है इसके साथ। ये हाईवे पे बहुत ही कम Mileage निकालती है। अगर आप इसको रेगुलर 60 से ऊपर भगाओगे तो ये इसका Mileage हो जाता है 35 से 40। जी हाँ दोस्तों, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, आप अपना भी बता सकते हैं। ये इसका Mileage बहुत ही ज़्यादा ड्रॉप हो जाता है अगर आप इसको तेज़ चलाओगे, टॉप स्पीड में चलाओगे तो ये Mileage बहुत कम देती है, बहुत ज़्यादा पेट्रोल खाती है Scooter.
दोस्तों दूसरा डिसएडवांटेज है इसके ब्रेक्स। इसमें दोनों तरफ ही ड्रम ब्रेक्स दिए गए हैं जो कि तीन से चार हज़ार चलने के बाद एकदम ख़त्म हो जाते हैं। अभी अभी मैंने इसमें न्यू ब्रेक शूज़ डलवाए हैं, तो अभी तो ये ब्रेक इसके टाइट हैं, आप देख सकते हैं। इसका आगे का ख़त्म हो चुका है, लेकिन पीछे का तो मैंने अभी डलवाया था, वो तो सही है। इसके ब्रेक्स ब्रेक शूज़ से मैं बहुत परेशान रहता हूँ। सो दोस्तों अब बात की जाए इसके चौथे डिसएडवांटेज की, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं Activa 3G और 4G में ये आपको फर्स्ट जनरेशन से ये मिलते थे, इसको बोलते हैं स्प्रिंग सस्पेंशंस। इसमें कोई भी टेलीस्कोपिक सस्पेंशन नहीं दिया जाता था। आप देख सकते हैं दोनों तरफ ये स्प्रिंग सस्पेंशन इसमें दिए जाते थे। तो ये सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है मेरी तरफ से इसका। जब भी इसमें ये बाइक, ये Scooter खड्डे में जाती है या कहीं उल्टी सीधी रोडों पर चलती है तो इसमें से बहुत चिर्र चिर्र पिच पिच की आवाज़ आती है इसके स्प्रिंग से, तो बहुत ही इरिटेटिंग साउंड देती है इस स्प्रिंग। इसमें अब तो टेलीस्कोपिक सस्पेंशन दे दिया गया है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन आप इस बात का ध्यान रखें अगर आप ये बाइक सेकेंड हैंड लेना चाहते हैं तो इसका आप सस्पेंशन से परेशान रहेंगे। ठीक है दोस्तों, अब बात की जाए इसके फिफ्थ डिसएडवांटेज की, वो है इसका पेट्रोल का इनलेट। आप पेट्रोल फिलिंग के लिए यहाँ पे इसका डिक्की उठाओ, इसके अंदर इसका पेट्रोल का दिया गया है, लेकिन अब जो नई वाली एक्टिवा में है वो यहाँ पर दे दिया गया है पेट्रोल डालने वाला सिस्टम, तो वो अच्छी बात है। लेकिन ये आप जाओ पेट्रोल पंप पर भीड़ लगी रहती है, आपको गाड़ी से Scooter से उतर कर इसकी डिक्की खोलनी पड़ती है, सीट खोलनी पड़ती है, उसके बाद इसमें पेट्रोल फिलिंग होता है। तो दोस्तों अब बात की जाए इसके लास्ट डिसएडवांटेज की, वो इसका मीटर। ये मीटर बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाते हैं। ये इस, इस वाली में नहीं, ये किसी भी एनालॉग मीटर है, इसकी ये बहुत जल्दी इसके ये स्पीडोमीटर और ये स्पीड मीटर, इसके केबल्स ख़राब हो जाती हैं एक्चुअली। तो इन चीज़ों को आपको दिमाग में रखना पड़ेगा अगर आप ये Scooter सेकंड हैंड लेना चाहते हैं तो। तो दोस्तों ये है मेरे तरफ से इसका ओवरऑल Review. आप अपना भी बता सकते हैं, मेरे साथ शेयर कर सकते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में। सो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को SBSCRIBE करना ना भूलें। Thank you so much.